सरकारले बुदबार बाटा चिनको अनुदानमा प्राप्त आट लाग डोस कोविर विरुद्धको खोब विरुसे लगावन शुरु गरेकुछ स्वास्ते तथा जनसंक्या मंद्रा लएले सो खोब 18 देखी 69 बर्स उमेर समुहका वेक्तिहरुलाई दीने जनायेकुछ बुदबार कार्मंडवको बानेशोर स्थिद नागरिक अस्पतालमा नेपालका लागी चिनिया राजदुद हो यान चिले कोरुणा विरुद्धको खोब हस्तान तरन पची उक्त खोब लगावन शुरु गरियेको हो खोब हस्तान तरन कारिक्रमंगा नेपालका लागी चिनिया राजदुद यान चिले चिन रा नेपाल निकी नजिक को मित्र भयकाले कोरुणा महामारी मा चिन ले नेपाल लाई खोब सहयो गरेको बताईन उनले अहिले आट लाग डोज उपलब्द गराएको भंदे येसले लक्षित बार गलाई कोरुणा महामारी बाता जोगावना मादद पुगने धारणा पने राखिन तेस्ते चिनिया राज़द ले विश्वामा दोस्रो चरन को कोरुणा महामारी देखिये को भंदे येसको रोग्थाम निके चुनोवती देखिये को जिकिर गरीन So actually the, China and Nepal are close Lauren Weth然 l so during the pandemic the global challenge to the human beings that the China will always stand his our Nipali friends so this time the Chinese government donated 800,000 Chinese vaccines कर दो झाल प्लेक फ्राइब लाझे लगना लल फ्राजी लाग से लुम का लगना लाध चेस झांध चाह़ अच्टिंपिंगा अल्रेट जुम्हें है को चाहन होती है कि चाहने प्रड़ था रखने में आज है तो कि प्रड़कों है So today's vaccination is a kind of implementation of our commitment. So we do hope that more and more Nipali peoples can have the vaccination and to fight against the pandemic in the final day. Now we are facing maybe the second wave of the pandemic. Still, the situation is very dangerous. The situation is very dangerous. महासाखा का अनुसार यो खोब 18-19-19-19-19-19-19-1919-1919-1919-2022 झाल झाल